हेलो फ्रेंट्स दिस इस यूर होस्ट रचित पंगाल आज हमारी वीडियो है टोपिक है तर्किश कांगल इस वीडियो में हम टोटल 5 पॉइंट्स पे बात करेंगे पहला पॉइंट हिस्ट्री एंड ओरीजन दूसरा पॉइंट क्या ये डोग आपके लिए परफेक्ट है चोथा पॉइंट इस डोग का प्राइज और पांसपा पॉइंट कि ये डोग की ब्रीडिंग sis s Kimberly क्या काम लेते थे कि ये ना शीप्स या लाइफ को की परकस में यूज होता था यह बहुत अच्छा वर्किंग डोग लाट साउज डॉग ब्रीड और जो जो इ जो डोग है ने यह पेर में कasaki तेम में काम करते हैं और अगर यह जब यह पेर में होते हैं तो यह वाइब крайlies unless को भी मार सकते हैं जैसे कि dogs वहोस और बियर्स को भी मार देता है इसलिए बहुत अच्छे डोग हैं किसकी life stalks की protection के लिए अब बात करते हैं second पॉयंट की जो है quality और male और female के भीच में difference quality कुछ steps हैं कुछ point है जो तर्किश कंगल डोग breed है उसकी quality चेक कर सकते हैं कुछ steps है जैसे कि जो इसका musk और ear होते है ना उनका color black होते है और जो पूरी body होती है वो एक color की होती है इसके जो tail है वो curled होती है मतलब rounded होती है और जो इसकी जो chest है ना वो deep होती है और वो इसके elbows तक जाती है मतलब भारी chest होती है इसकी जो इसके जो आखे हैं उनका size medium होता है और almond shape बदाम के दाने की जैसी shape की आखे होती है इसकी और जो इनके ears होते हैं वो triangular shape के होती है और निचे से उनकी ears की tip जो होती है वो round होती है अब बात करते है male और female के बीच में difference की अब मैं बताता हूँ height के बीच में difference male और female की जो height है male की वो है 77 से 86 cm और female की है 72 से 77 cm male और female के बीच में weight के बीच में जो difference है वो male का है 50 से 66 kg और female का है 41 से 54 kg जो इसमें color आता है वो gray color light golden और phone color जो होता है न यह आता है इसके और और इसका lifespan है 12 से 15 years अब बात करते हैं तीसरे point पर जो है कि क्या यह dog आपके लिए perfect है यह dog एक बहुत अच्छा farm dog है बहुत अच्छा watch dog है इसको आप अपनी family के साथ रख सकते हो जैसे मैंने अभी बताया है यह protection करता अपनी family की दूसरे wild animal से ancient time में तो इसके same instinct है तो यह अपनी family के साथ बहुत अच्छी तरिक्के से रहेगा और बहुत अच्छी तरिक्के से अपनी family को यह guard करेगा तो आप अगर कोई guard dog डूंड रहे हो और बड़ा large breed डूंड रहे हो तो यह आपके लिए perfect चीज हो सकती है और मैं आपको बताता हूँ इसके अंदर grooming के लिए इतना time जूरत नहीं है इसका short coat होता है तो आपने वीक में दो तीम बार अगर इसको brush करा तो यह इसके लिए enough है यह बहुत असानी से train हो जाता है मतलब training करवानी इसके लिए training जोती है आप इसको असानी से करा सकते हो अगर आप को बीजी हो नहीं हो आप किसे dog को अपना time नहीं दे सकते तो यह dog आप रख सकते क्योंकि यह अपनी space चाते अलग से तो यह शान तरीके से राम से रह सकते है पर इन्हें एक और बाद में पॉइंट है कि इनको exercise की बहुत जादा जूरता है जैसे मैंने अब पता बड़ा farmhouse है या फिर आप इसको पर ज्यादा time दे सकते हो exercise के लिए तो आप इस लिए dog की तरफ जाए तो यह आपके लिए perfect हो सकता है अगर आप नहीं दे सकते time तो आप इसकी तरफ मत जाए अब बात करते हैं चोथे point पर जो है price Turkish Kangal dog breed जो है इसका price 60,000 से 70,000 से start हो जाता अब बात करते हैं कि यह dog profitable है Indian market में या फिर नहीं है इस dog breed की बतलब की demand है इंडिया में और अभी इतना rare है मैंने भी बताया था तो अगर आप इसको import करा के अपनी lion त्यार कराते हो बढ़िया breed त्यार कराते हो तो आपका नाम चलेगा और आपके नाम से dog भीगेगा तो य करे और सब्सक्राइबरे मारे चैनल गू